बड़े अरसे से बहुत सारे लोगों को कुशल भुर्तेल की बैटिंग का इंतजार था और आज सबसे बड़े मौके पे नेपाल का सबसे बड़ा जीत पे कुशल भुर्तेल की सबसे बड़ी बैटिंग जो है आज रही है। आपको पता है आज दो टाइप के खिलाड़ी देखने को मिले हैं बैटिंग में, एक नेपाल के कुशल भुर्तेल टाइप के प्लेयर, दूसरा एनरी गोस जो यूएसए टाइप के प्लेयर थे, मतलब यूएसए के प्लेयर थे। और दोनों में डिफरेंस क्या थी पता है कि कुशल भुर्तेल जो है वो अपनी फिनिशिंग लाइन टच कर गए, हालांकि सेंचुरी नहीं हुई, उसके लिए मुझे बड़ा दुख है और मुझे बहुत ज्यादा बुरा लगा कि कुशल भुर्तेल ने जिस तरीके से बैटिंग करी उनको सेंचुरी वो डिजर्व करते थे आज के मैच में, लेकिन नहीं हुआ। 92 रन पे जो है रह गए, 8 रन से जो है शॉर्ट पड़ गए कुशल भुर्तेल और सेंचुरी नहीं आई। दूसरी तरफ घोष जो प्लेयर था यूएसए की तरफ से वो अपनी फिनिशिंग लाइन टच नहीं कर पाए। तो दो टाइप के प्लेयर जो मैंने आपको बताया ना वो यही था। कुशल भुर्तेल ने अपनी टीम के लिए जी जान लगा के अपनी टीम को एक सम्मानजनक स्कोर पे पहुंचाया, जहां पे नेपाल क्रिकेट टीम की विकेटें जो है गिरी रही, गिर रही थी। अगर आप बात करें अनिल शाह और आसिफ के आउट होने के बाद यहाँ पे जो है, अगर मैं बात करूं तो रोहित पौडेल और दीपेंद्र सिंह एरी भी बहुत कम रन पे आउट हो गए। कहीं ना कहीं अगर ये मैच नेपाल ने जीता है और उसमें सबसे बड़ा योगदान सोमपाल कामी के बाद किसी का रहा है तो वो रहा है कुशल भुर्तेल का। और ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि कुशल भुर्तेल लिटरली आप देखो दिल जीतने वाली बैटिंग करिए। पोखरा एवेंजर्स की तरफ से कुशल भुर्तेल खेल रहे हैं और एंड्रयू घोष जो यूएसए की तरफ से वो भी पोखरा एवेंजर में। एनपीएल के अंदर ये दोनों की बैटिंग जो है आपको देखने को मिलेगी। कहीं ना कहीं यहाँ पे कुशल भुर्तेल ने एक तरफा बैटिंग यहाँ पे करी है नेपाल की तरफ से और यूएसए के जो बॉलर्स थे वो कुशल भुर्तेल की बैटिंग से जो है भाई तंग आ गए थे, क्योंकि कुशल भुर्तेल ना ऐसे ऐसे शॉट्स खेल रहे थे ना जो किसी ने इमेजिन नहीं किया था यूएसए के बॉलर ने। आप देखो रिवर्स शॉट मारे जा रहे, रिवर्स स्वीप मारे जा रहे, सिक्स ऐसे मारे जा रहे हैं कि भाई बॉलें जो है वो एक फील्ड से दूसरे फील्ड में जा रही है। वो कुशल भुर्तेल की सिक्स ऐसी सिक्स थी जो सीधा स्टेडियम के बाहर, मतलब स्टेडियम के बाहर कुशल भुर्तेल ने बॉल को भेज दिया। एक सिक्स यहाँ पे ऐसा मारा गया था, शायद सत्रहवें अठारहवें ओवर में मारा था, वो 104 या 5 मीटर का छक्का था। आप मतलब इमेजिन नहीं कर सकते भुर्तेल की पावर कितनी है। देखो कुशल भुर्तेल बड़े लंबे समय के बाद जो है उन्होंने इतनी तगड़ी इनिंग खेली है और कुशल भुर्तेल की मुझे कभी भी इनिंग पे डाउट नहीं था। मैंने आपको पहले भी कहा है कि कुशल भुर्तेल एक ऐसे बैट्समैन है जिसे आप कह सकते हो बहुत ज्यादा एग्रेसिव बैट्समैन है, ठीक है। जिस तरीके से अनिल शाह है उसी तरीके से कुशल भुर्तेल, और इनको अगर मौका मिल जाए तो ये 600, 800, 1000 की स्ट्राइक रेट से भी जो है बैटिंग कर सकते हैं, क्योंकि वो आज आपने देखा है 52 बॉलों पे 92 रन मारना यूएसए जैसे बॉलर के, सौरभ नेत्रवलकर जो यूएसए का बॉलर लेफ्ट आर्म पेसर जिन्होंने अच्छी बॉलिंग करी है पास्ट में, उनके अगेंस्ट रन बनाना ये कोई मामूली बात नहीं होती है।
समझ रहे हो? तो कहीं ना कहीं भुर्तेल की बैटिंग ने आज दिल जीता है। वहीं पे कुशल भुर्तेल ने रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके टीम को एक सम्मानजनक स्कोर पे पहुंचाया, जहां ने, जहां पे टीम ने वहां पे फाइट बैक करी और उस मैच को ड्रॉ करवाया और फिर सुपर ओवर में मैच जीती। लिटरली आप कह सकते हो कुशल भुर्तेल ने आज दिल जीतने वाली बैटिंग है। वहीं एंड्रयू घोष वो पूरी इनिंग अच्छा खेले, पूरा इनिंग बहुत अच्छी बैटिंग करे, लेकिन लास्ट में जाके जो है उन्होंने यूएसए की टीम को मुश्किल में छोड़ दिया और वो आउट हो गए। हालांकि उसमें सोमपाल कामी की तो आपको तारीफ करनी पड़ेगी, जहां पे एंड्रयू घोष को उन्होंने आउट किया। एक्चुअली वो सबसे बड़ा क्रूशियल मोमेंट था जहां पे नेपाल जो है जीती है, नहीं तो नेपाल के हाथ से वो मैच निकल जाते अगर एंड्रयू घोष टिक जाता तो वहां पे, समझ रहे हो। खैर देखो दोस्तों, दो टाइप के खिलाड़ी थे कुशल भुर्तेल और एंड्रयू घोष जैसा। मुझे कुशल भुर्तेल की बैटिंग बहुत ज्यादा पसंद आई और दिल जीतने वाली कुशल भुर्तेल ने बैटिंग करी। सेंचुरी कुशल भुर्तेल की नहीं हुई, जिसके लिए मुझे बड़ा दुख है, लेकिन आप क्या कर सकते हो। लेकिन कभी-कभी सेंचुरी मैटर नहीं करती है, कभी-कभी 92 रन भी जो है आपकी टीम को मैचेस जितवा जाते हैं। इसको लेकर जो कुछ कहना होगा नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।